Hello friend, welcome to my channel. Friend, आस्तीन का डिज़ाइन बनाने के लिए सबसे पहले हम आस्तीन की लंबाई नाप लेंगे। तो फ्रेंड, हमारी आस्तीन की लंबाई ग्यारह इंच है। आस्तीन की लंबाई नापने के बाद आस्तीन के कपड़े को हम बीच में से दो भागों में इस तरीके से कट कर लेंगे। तो फ्रेंड, आस्तीन के कपड़े को इस तरीके से कट करने के बाद अब आस्तीन में डिज़ाइन बनाने के लिए सबसे पहले हम बकरम लेंगे। तो फ्रेंड, बकरम की लंबाई आस्तीन की लंबाई के बराबर होनी चाहिए और बकरम की चौड़ाई फ्रेंड हमारी पाँच इंच है। चौड़ाई और लंबाई इस तरीके से नापने के बाद अब हम बकरम को इस तरीके से फोल्ड करेंगे। एक बराबर में इस तरीके से बकरम को फोल्ड करें, फिर दोबारा इसे इस तरीके से फोल्ड करें। अब हम यहाँ से दोबारा फिर फोल्ड करेंगे इस तरीके से। इस तरीके से अच्छे से फोल्ड कर लें। अब इसमें डिज़ाइन बनाने के लिए हम इंची टेप लेंगे। इंची टेप से हमें इस तरीके से एक इंच की लंबाई नापकर यहाँ पे टिक लगाना है। दूसरे साइड में भी बिल्कुल एक बराबर में एक इंच की लंबाई नाप कर टिक लगाना है यहाँ पर। अब हम इसे इस तरीके से तिरछी में लाइन अप कर लेंगे। दूसरे साइड से भी हम तिरछी में लाइन अप कर लेंगे। इस तरीके से लाइन अप करने के बाद अब हमें क्या करना है, अब हमें यहाँ से इस तरीके से एक इंच की लंबाई नापना है और लंबाई पे इस तरीके से हम टिक लगा देंगे। अब नीचे की साइड से इस तरीके से लंबाई नापेंगे। अब ऊपर के साइड में इस तरीके से। अब हम यहाँ से इस तरीके से लाइन अप कर लेंगे। जिस शेप में हमने टिक लगाया है उसी शेप में लाइन अप करना है। तो फ्रेंड, इस तरीके से हमने इस डिज़ाइन को बना लिया है। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ से कट करेंगे तिरछी में। अब यहाँ से कट कर लेंगे। बिल्कुल उसी तरीके से हम दूसरे साइड में भी कटिंग करेंगे। तो फ्रेंड, हमारे बाकरम का कटिंग हो गया है। हमारे बकरम का कटिंग होने के बाद हमारा डिज़ाइन का लुक कुछ इस तरीके से आएगा। हमने डबल डिज़ाइन की कटिंग की है इस तरीके से।
इस्त्री की सहायता से डिज़ाइन को हमें कपड़े पे एक बराबर में इस तरीके से चिपका लेना है। तो फ्रेंड, हमने डिज़ाइन को कपड़े पे इस तरीके से चिपका लिया है। अब हमें कपड़े में इस तरीके से कटिंग कर देनी है। दोनों तरफ में हम इस तरीके से कट कर देंगे। इस तरीके से कपड़े की कटिंग करने के बाद अब जिस शेप में हमारा डिज़ाइन था उसी शेप में हम कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर हम सिलाई चला लेंगे। यहाँ से इस तरीके से फोल्ड करें। अब यहाँ से हम कपड़े को घुमा लेंगे। अब यहाँ पे हम कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करें। तो फ्रेंड, जिस तरीके से हमारे डिज़ाइन का कटिंग हुआ है उसी शेप में हमें इस तरीके से कपड़े को फोल्ड करते जाना है और इसके ऊपर सिलाई चला देनी है। तो फ्रेंड, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाना ना भूलें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। बिल्कुल इसी तरीके से फ्रेंड हम दोनों साइड में सिलाई चला लेंगे। तो फ्रेंड, हमने दोनों साइड में इस तरीके से सिलाई चला ली है। अब डिज़ाइन के बीचों बीच हमें कट करनी है, तो हम इस तरीके से दोनों डिज़ाइन को बीच में से कट करके अलग कर देंगे। डिज़ाइन को इस तरीके से कट करने के बाद अब हम आस्तीन का कपड़ा लेंगे। आस्तीन के कपड़े पे हम डिज़ाइन को इस तरीके से लगाएंगे और जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है उसी शेप में हम सिलाई चला लेंगे। तो यहाँ से कपड़े को एक बराबर करें और इस तरीके से इसके ऊपर सिलाई चला लें, जो कि आप इस तरीके से इस डिज़ाइन को बहुत ही इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं फ्रेंड।
तो फ्रेंड, हमने इस तरीके से दोनों साइड में डिज़ाइन के ऊपर सिलाई चला ली है। अब हमें डिज़ाइन की कटिंग करनी है तो अंदर की साइड का जो हमारा कपड़ा है इस तरीके से इसकी कटिंग कर लेंगे। हमें सिलाई के हल्के से बगल में इसकी कटिंग करनी है। तो हम दोनों साइड में बिल्कुल इसी तरीके से इसकी कटिंग कर लेंगे फ्रेंड, जो हमारा दूसरा डिज़ाइन है आस्तीन का उसमें भी। एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग करने के बाद अब हम सारे डिज़ाइन को इस तरीके से फोल्ड करके सीधा कर लेंगे। डिज़ाइन को इस तरीके से एक बराबर में फोल्ड करने के बाद डिज़ाइन के ऊपर हम इस तरीके से इसके ऊपर सिलाई चलाएंगे। जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है उसी शेप में हमें सिलाई चलानी है। बिल्कुल इसी तरीके से फ्रेंड हम दूसरे साइड में भी सिलाई चला लेंगे, जो कि हमारा डिज़ाइन का जो दूसरा साइड है। इस तरह हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। तो फ्रेंड, इस तरीके से हमने आस्तीन के दोनों साइड के कपड़ों पे सिलाई चला ली है। अब हमें दोनों डिज़ाइन को इस तरीके से ज्वाइंट करके इसके ऊपर सिलाई चला देनी है। इस तरीके से एक बराबर में सारे डिज़ाइन को ज्वाइंट करते जाएं और इसके ऊपर सिलाई चलाते जाएं। तो फ्रेंड, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाना ना भूलें, जिससे नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे।
तो फ्रेंड, हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। डिज़ाइन में इस तरीके से आपको रेडीमेड बटन लगा देनी है। अब डिज़ाइन बनाने के लिए हम एक लंबा सा चौड़ा सा कपड़ा लेंगे। कपड़े की लंबाई हम नाप लेंगे। कपड़े की लंबाई पाँच इंच है। अब हम कपड़े की चौड़ाई नाप लेंगे। कपड़े की चौड़ाई ढाई इंच है। अब हम कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करेंगे। इस तरीके से फोल्ड करने के बाद हमें हाफ गोल शेप में इसकी कटिंग कर लेनी है। इस तरीके से इसकी कटिंग करने के बाद इसके ऊपर हमें सिलाई चला देनी है। जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में इसके ऊपर आपको सिलाई चला देनी है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे और इसे सीधा कर लेंगे। तो फ्रेंड, ऐसी हमें ढेर सारी डिज़ाइन बनानी है तो हम ऐसी ढेर सारी डिज़ाइन बना लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। तो फ्रेंड, हमने ऐसी ढेर सारी डिज़ाइन बना ली है। अब हमें क्या करना है, इस तरीके से सारे डिज़ाइन को एक के ऊपर एक लगाकर सिलाई चला देनी है। इस डिज़ाइन को आपको दो कलर में बनाना है, जो कि मैंने दो कलर में बनाया है। ये दो कलर में बहुत ही डिज़ाइन सुंदर लगेगा। तो फ्रेंड, इस तरीके से एक के नीचे एक डिज़ाइन को लगाते जाए और इसके ऊपर सिलाई चला लें। तो फ्रेंड, हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। अब यहाँ से हम धागे को कट कर लेंगे और एक्स्ट्रा कपड़े को भी किनारे के साइड में जो है हमारा एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग करने के बाद अब हम डिज़ाइन को उल्टा कर देंगे। अब डेढ़ इंच चौड़ा एक लंबा सा कपड़ा लेंगे और डिज़ाइन के ऊपर हम इस तरीके से लगाएंगे और इसके ऊपर हम सीधी सिलाई चला लेंगे। सीधी सिलाई चलाने के बाद एक्स्ट्रा कपड़े को हम कट कर लेंगे यहाँ से। अब हम कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर सीधी सिलाई चला लेंगे एक बराबर में। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद डेढ़ इंच चौड़ा एक दूसरे कलर का हम कपड़ा लेंगे। इसे इस तरीके से फोल्ड करेंगे और डिज़ाइन के नीचे के साइड में यहाँ पे लगाकर हम इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे।
सिलाई चलाने के बाद एक्स्ट्रा कपड़े को यहाँ से हम कट कर देंगे। अब हमें डिज़ाइन को फ्रेंड आस्तीन के कपड़े में इस तरीके से ज्वाइंट करना है और इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला देनी है। सीधी सिलाई चलाने के बाद जो हमारा एक्स्ट्रा डिज़ाइन है यहाँ से कट कर लेंगे। अब हम यहाँ पे रेडीमेड बटन लगा लेंगे।